नमस्कार, आज हम बेसन वाली अरबी बनाएंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट चटपटी होती है। इसको बनाने के लिए 500 ग्राम अरबी, एक बड़ा चम्मच बेसन, आधी छोटी चम्मच कद्दूकस किया हुआ अदरक, हरा धनिया, एक चम्मच नमक या स्वाद अनुसार, दो बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, गरम मसाला, एक चौथाई छोटी चम्मच तेल पकाने के लिए, लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच अमचूर, आधी छोटी चम्मच धनिया पाउडर, एक चम्मच सौंफ पाउडर, आधी छोटी चम्मच अजवाइन, आधी छोटी चम्मच हल्दी, एक चौथाई चम्मच हींग, एक पिंच। सबसे पहले हमने अरबी को अच्छी तरह से धो लिया, इसमें जितनी भी मिट्टी थी निकाल दिया। फिर इसको कुकर में डालकर एक व्हिसल हाई फ्लेम पर दिलवाकर उसको धीमे करके बंद कर दिया और फिर इसको नॉर्मल ही ठंडा होने दिया। उसके बाद हमने अरबी को निकाला। अरबी जो ना ज़्यादा गली है और ना ही मॉइस्ट हुई है, हमें ऐसे ही अरबी चाहिए थी। अब हमने इसको ठंडा किया है और ठंडा करने के बाद अरबी को छील लेंगे। अरबी को थोड़ा सा हार्ड ही रखेंगे, ज़्यादा होगी तो वो मॉइस्ची हो जाएगी। पूरी अरबी छील कर तैयार हो गई है। चलिए अब हम इसको काटते हैं। मैंने तो इसके दो टुकड़े किए हैं, आप अपने इच्छा अनुसार छोटे या बड़े टुकड़े कर सकते हैं। लंबाई में भी कर सकते हैं और गोल में भी कर सकते हैं, ये आपकी इच्छा है। इसी तरह से सभी अरबी को तैयार कर लेंगे। हमारी अरबी कटकर तैयार हो गई है। चलिए अब हम इसको पकाते हैं। एक पैन लेंगे, पैन में तेल डाल देंगे। तेल गरम हो जाएगा तो उसमें हम जीरा पाउडर डाल देंगे, सौंफ पाउडर डाल देंगे। आंच को हम धीमा ही रखेंगे। धीमी आंच पर मसाले बहुत अच्छी तरह भुनते हैं और खुशबू भी आती है। धनिया पाउडर डाल देंगे, हल्दी पाउडर, गरम मसाला। मसाले आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। कद्दूकस किया हुआ अदरक डाल देंगे। आंच को हमने धीमा ही रखा है। हींग डाल देंगे और इन सभी को डालकर अच्छी तरह से मिला देंगे। हरी मिर्ची डाल देंगे। तीखा आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। लाल मिर्च पाउडर डाल दिया है। अब हम इसमें अजवाइन डाल देंगे। अजवाइन डालना बहुत ज़रूरी होता है। अजवाइन से गैस नहीं बनती है और ये डाइजेस्ट भी हो जाती है सब्जी। एक दो मिनट के लिए हम इसको भून देंगे। उसके बाद हम इसमें बेसन डाल देंगे। बेसन को अच्छी तरह से मिला देंगे और धीमी आंच पर मिलाएंगे। एक दो मिनट पकाएंगे। नमक डाल देंगे और बेसन को दो तीन मिनट तक मध्यम आंच पर पकाएंगे। बेसन जो है अच्छी तरह से खुशबू देने लगा है और ये अच्छी तरह से पक भी गया है।
अब हम इसमें अरबी डाल देंगे। अरबी डालकर हम इसको हल्के हाथों से मिक्स करेंगे। अगर हम ज़्यादा तेज़ चलाएंगे तो अरबी जो है वो टूट जाएगी, मॉइस्ट हो जाएगी और वो अच्छा खाने में स्वाद नहीं देगी। अरबी के ऊपर अच्छी तरह से जो मसाला है कोट हो गया है और दो तीन मिनट के लिए हम इसको ढककर पकाएंगे ताकि मसाले जो हैं अपना स्वाद छोड़ दे। मसाले जो हैं अच्छी तरह से अपना स्वाद छोड़ दे। अब हम अरबी को बिना कवर किए हुए पकाएंगे ताकि ये अच्छी तरह से क्रिस्प हो जाए। ये बहुत ही स्वाद बनती है। और अब हम इसमें अमचूर पाउडर डाल देंगे। अमचूर पाउडर डालने के बाद फिर इसको अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे ताकि अमचूर जो है अरबी में अच्छी तरह से एक जैसा मिक्स हो जाए। और बिना ढके हुए हम इसको तीन से चार मिनट तक पकाएंगे ताकि अरबी जो है अच्छी तरह से कुक हो जाए और मसाले भी पक जाए। हाँ, वीडियो देखते देखते मेरी वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। आपका एक शेयर मुझे बहुत हिम्मत देता है। अब हम इसमें लंबी बारीक कटी हुई हरी मिर्ची डाल देंगे। अरबी भी हमारी अच्छी तरह से क्रिस्प हो रही है और ये बिल्कुल भी टूटी नहीं है क्योंकि हम इसको हल्के हाथों से कर रहे हैं। दो तीन चार मिनट और पकाएंगे और इसको पलट देंगे ताकि अरबी हर साइड से अच्छी तरह से पक जाए। अरबी जो है अच्छी तरह से मसाले भी कोट हो गए हैं और अरबी हमारी पक भी गई है। arbi ki sabji बनकर तैयार हो गई है। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। अब हम इसके ऊपर स्वाद और खुशबू के लिए हरा धनिया डाल देंगे और इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनी है। एक बार आप इसको ज़रूर बनाकर खाइए। गैस को हमने बंद कर दिया है। चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। आप इसे परोठे के साथ, रोटी के साथ खाइए। अब हम इसके ऊपर धनिया की पत्तियां डाल देंगे। लीजिए खाइए पराठे के साथ, रोटी के साथ, पूड़ी के साथ। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके।